अगर आपको ये जानना है कि किसी भी वेबसाइट पर मंथली कितना Traffic आ रहा है या फिर उसकी बाउंस रेट कितनी है या फिर कौन सी कंट्री से उसको सबसे ज़्यादा Traffic आ रहा है, तो आप क्या करेंगे? गूगल एनालिटिक्स या फिर किसी पेड टूल की हेल्प लेंगे? अगर आपका जवाब है हाँ, तो मैं आज इस video में एक ऐसा टूल, एक ऐसा तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिससे आप बिना किसी टैग के एकदम फ्री में किसी भी वेबसाइट की परफॉर्मेंस का एनालिसिस कर सकते हैं। तो चलिए फिर जल्दी से video को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So ये video आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, नो मैटर आप एक वेबसाइट डेवलपर हैं, no matter you are a digital marketer, एक SEO expert हैं या फिर जनरली किसी भी वेबसाइट के बारे में जानना चाहते हैं, इसमें कोई भी आपको टेक्निकल नॉलेज होना ज़रूरी नहीं है। बहुत ही सिंपल ये वेबसाइट है, बहुत ही सिंपल ये टूल है जिसका यूज करके आप किसी भी वेबसाइट की जो इंफॉर्मेशन है वो निकाल सकते हो। तो इस वेबसाइट का नाम है सिमिलर Web. आप नॉर्मली गूगल पर भी लिखेंगे सिमिलर Web या सिमिलर Web डॉट कॉम भी टाइप करेंगे तो यही एक वेबसाइट ओपन होगी, एकदम फ्री ये यहाँ पर वेबसाइट है और इसके लिए आपको कुछ भी लॉगिन नहीं करना है, कुछ भी आपको पे नहीं करना है और सिर्फ एक ही क्लिक से आप किसी भी वेबसाइट की परफॉर्मेंस का एनालिसिस कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर जैसे ही आप यहाँ पर इस वेबसाइट को ओपन करोगे तो यहाँ पर देखो ये सर्च का यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है। आप किसी मोबाइल एप्लीकेशन को भी एज वेल एज किसी वेबसाइट को भी यहाँ पर एनालाइज कर सकते हो। तो देखिए अब आपको क्या करना है, सिंपली अपनी वेबसाइट ओपन करनी है। तो यहाँ पर जैसे मैंने WsCube Tech की ये वेबसाइट ओपन कर ली है, इसका यूआरएल हम डायरेक्ट कॉपी करेंगे या फिर आप नॉर्मली भी WsCube Tech dot com या फिर जो भी आपकी वेबसाइट है वो आप लिख सकते हो। यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का ये जो यूआरएल है ये टाइप करना है, या फिर अगर आपकी एप्लीकेशन है तो डायरेक्ट आप जो है नाम भी टाइप कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर यूट्यूब टाइप करती हूँ तो एंड्रॉयड ऐप्स में जाकर यहाँ पर देखो ये यूट्यूब वाली जो है एप्लीकेशंस आ जाएंगी और यहाँ पर ये आईओएस वाली एप्लीकेशन आ जाएंगी, तो आप इनका भी एनालिसिस कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे कि मैं वापस WsCube Tech यहाँ पर लिख देती हूँ तो देखो यहाँ पर ये आ गया है। आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है WsCube Tech dot com। आप देख सकते हो इसके फेविकॉन से कि या क्या यही वेबसाइट है जिसको आप सर्च करना चाहते हो या कोई और है, ठीक है। अगर आप मल्टीपल नाम से ये वेबसाइट है, आपने कोई नेम टाइप किया है तो आपको सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, आप उसमें से अपनी वेबसाइट चूज कर सकते हो। सो देखो ये है WsCube Tech dot com, इसका जो भी डिस्क्रिप्शन, मेटा डिस्क्रिप्शन लगा हुआ है वो यहाँ पर आ चुका है। ये आ, कब जो है फाउंड हुई थी तो 2010 में ये फाउंड हुई थी। एम्प्लॉयज़ वगैरह ये जो हमारी इन्फॉर्मेशन है, जो इंडस्ट्री है वो यहाँ से जो है मिल चुकी है। और ये जो वेबसाइट है ये आपके गूगल एनालिटिक्स को ही ट्रेस करती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर इस तरीके से ये रेवेन्यू वगैरह दिया गया है। उसके अलावा ये ग्लोबल रैंक यानी ऑल ओवर वर्ल्ड में आपकी वेबसाइट जो है उसकी रैंकिंग क्या है, ये बहुत सारे पैरामीटर्स पर ये रैंकिंग डिसाइड होती है। कंट्री रैंक क्या है, आपकी कंट्री में क्या रैंक कर रही है, और जिस कैटेगरी में ये वेबसाइट फॉल होती है उसमें इसकी रैंक क्या है। और ये आप देखोगे तो ये मंथली यहाँ पर चेंजेस दिए हुए हैं कि ये कितनी रैंक जो है बढ़ी है, ये घटी है। तो ऑब्वियसली बात है ये थ्रू आउट द टाइम ये जो हमारी मंथली जो रैंक है वो बड़ी ही है। उसके अलावा आप देखोगे टोटल विजिट्स, तो यहाँ पर आप देखोगे तो मंथली विजिट्स यहाँ पर आ रहे हैं, तो ये अप्रॉक्सीमेटली नाइन्टी थाउजेंड के आसपास हैं। बाउंस रेट, बाउंस रेट का मतलब है कोई पर्सन हमारी वेबसाइट पर आया और बिना कोई एक्टिविटी करे वो हमारी वेबसाइट से चला गया, यानी किसी और पेज पर नहीं गया, किसी इंटरनल लिंक एक्सटर्नल लिंक पे उसने क्लिक नहीं किया, कोई फाइल डाउनलोड नहीं करी, किसी बटन पर क्लिक नहीं किया, तो मतलब वो बाउंस रेट कहलाएगी, ठीक है। तो सौ में से लेट से फोर्टी पीपल ऐसे आते हैं जो किसी पेज पर जाते हैं और बिना कुछ एक्टिविटी किए उस वेबसाइट से चले जाते हैं, तो वो बाउंस रेट में काउंट हो जाएगा, यानी बाउंस रेट मेरी हो जाएगी फोर्टी परसेंट। तो यहाँ पर जो बाउंस रेट है वो है forty four percent. And pages per visit, यानी ऑन एन एवरेज जब पर्सन एक आपकी वेबसाइट पर आता है तो वो कितने पेजेस को ऑन एन एवरेज विजिट करके जाता है, ये पेजेस पर विजिट हो गए। एंड एवरेज विजिट ड्यूरेशन, यानी एक पर्सन जो आपकी वेबसाइट पर आता है वो ऑन एन एवरेज कितना टाइम स्पेंड करके जाता है, तो that is four minute thirty one second, ठीक है। उसके अलावा आप यहाँ पर देखोगे तो रैंकिंग टाइम के साथ में इस तरह से बढ़ी है, ये देखो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इस तरह से ये तीन महीने का ग्राफ यहाँ पर आ रहा है। और यहाँ पर आप देखोगे तो ये कुछ और वेबसाइट्स आ रही हैं। रैंकिंग की अगर मैं बात करूँ तो आपकी वेबसाइट 392 रैंकिंग पर है, यानी all over different different keywords पर, है ना, डिफरेंट डिफरेंट निशेस के लिए ये वेबसाइट ये रैंक कर रही है, ठीक है। उसके अलावा ये देखो यहाँ पर ऐसे बार फॉर्म में भी आपको जो है Traffic दिख रहा है, जुलाई में इतना Traffic था, अगस्त में इतना था, सितंबर में इतना था। उसके अलावा टोटल विजिट्स ये रहे, लास्ट मंथ से कितना चेंज हुआ है, तो थर्टीन परसेंट हमने ज़्यादा जो है विजिटर्स हमारे पास आए हैं, तो ये यहाँ पर आपको पता चल जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप जो ये पीरियड है ये भी चेंज कर सकते हो। अब ऑब्वियसली बात है जैसे कि अभी नवंबर जस्ट शुरू हुआ है तो प्रीवियस मंथ का, अक्टूबर से प्रीवियस मंथ का जो सितंबर का डेटा यहाँ पर आ रहा है। उसके अलावा आप अगर लॉगिन करोगे तो आपको ये और भी पहले का डेटा यानी तीन महीने से ज़्यादा का डेटा आपको दिखा देगा। अभी क्योंकि ये फ्री वाला वर्जन है तो आपको ये इतना ही दिखा रहा है, आप इसका पेड वर्जन ले सकते हो, बट आई डोंट थिंक उसकी कभी आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा एक और यहाँ पर फीचर है, दैट इज यहाँ पर आप दो वेबसाइट्स को कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। तो लेट्स से कोई मैं और वेबसाइट ले लेती हूँ, जैसे मैं यहाँ पर लेट्स से लेट्स से कोई भी वेबसाइट को ले लेती हूँ, यहाँ पर कुछ सजेशंस आए हुए हैं, ठीक है। तो इस वेबसाइट को ले लेती हूँ, तो यहाँ पर इस तरीके से ये कंपैरिजन आ जाएगा, ठीक है, दोनों ही वेबसाइट का। तो काफ़ी अमेजिंग ये टूल है और एकदम फ्री है। देखो मैंने लॉगिन भी नहीं किया है, बट लॉगिन करोगे और इसका ट्रायल वर्जन जो है फ्री ट्रायल आप ले सकते हो इफ यू वांट. तो ये है वेबसाइट जिसका नाम है similar web dot com. Description में आपको लिंक भी मिल जाएगा, या फिर आप नॉर्मली गूगल पे टाइप करेंगे तो भी आपको यही वेबसाइट मिलेगी। सो, इसी तरह की वीडियोस, सो इसी तरह की इन्फॉर्मेशनल वीडियोस अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए लेकर आते रहें तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइए कि what are all others video that you want to watch. So मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक keep learning. Thank you so much.